रात में 3 बार 4 बार हुआ है। नीचे दुकानदार लोग हमको और मेरी बेटी को ले जाके हमको ऊख में पटक पटक के मारा और हमारी बेटी को गाड़ी से खींच के ईंट पे फेंक दिया।
मार रहे थे और माँ बेटी को एक कमरे में मार रहे थे,
बी, 20 आदमी अगर एक लेडीज को मारेगा, 20 जेंट्स, तो फिर क्या होगा?
तो भी रात को वो अकेला कहाँ जाएगी?
अकेले कहाँ जाएगी? क्या 10 बजे रात को हमको गाड़ी से ले गया और बिनवलिया के पुल के पास, बिनवलिया मठ के पास, और वहाँ पे चिमनी के सामने गन्ना के खेत में पटक पटक के मारा। हमारी बेटी को भी गाड़ी से खींच के फेंक दिया और हम लोग बेहोश हो गए तो छोड़ के भाग गया।
अभी इस वक्त हम लोग मझौलिया में है और एक मेरे साथ माँ और बेटी है जो काफी समस्या में है। और जब समस्या सुनेंगे तो आप सोचेंगे कि शायद भगवान ऐसा मजबूरी और ऐसा समस्या किसी व्यक्ति को इस धरती पर नहीं दे, क्योंकि खुद का संपत्ति रहते हुए भी बिना फुटी कौड़ी पे जब मोहताज कोई हो जाए तो क्या करेंगे। वही कहानी इन लोगों के साथ हुआ है और इनकी बेटी के हाथ में एक कागजात है जो जमीन का कागजात है। और उससे पहले बता दें कि अभी हम लोग जिस रूम में बैठकर, जिस घर में बैठकर, जिस जमीन के ऊपर एक घर है वहां पे बैठ के वीडियो शूट कर रहे हैं, यह जमीन भी बिक चुका है, किसी और का है, जबकि मालिक मेरे सामने है, लेकिन इनका अभी है नहीं। आइए इनसे पूछेंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है। जब मामला जानेंगे तो फिर आपके भी रोंगटे खड़ा हो जाएगा कि ऐसा भी किसी व्यक्ति का पति, सास, ससुर हो सकता है क्या। आइए इनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
जी, aartidevi.
aartidevi. आपके साथ आपके सास और ससुर क्या किए?
सास ससुर घर छोड़ के भाग गया, किसी और से बेच दिया। और वो आदमी है सुरेंद्र शाह, जितेंद्र और हरेंद्र शाह, और ये सब लोग हमको मार के घर से निकाल रहा है। हमारे जान माल का भी खतरा है। हमारी बेटी को किडनैपिंग करने के लिए नया नया साजिश रच रहा है।
अच्छा, इस बेटी का?
जी, कि तुम्हारा घर नहीं है, हम नहीं रहने देंगे।
अच्छा। हम्म,
और वो लोग बहुत सारा घटना हमारे साथ पहले भी किया है। 55 पुल पे ले आके मारा है रात को 11 बजे, बेटी को फेंका है, जान मान से मारने की धमकी दी है। कल भी हमारे घर में आके दरवाज़ा तोड़ के हमारे घर में घुस गया सुरेंद्र शाह।
हम्म। क्या बोल रहा था?
बोल रहा था कि अब तुम्हारा घर नहीं है, घर से निकलो।
अच्छा अच्छा, एक्चुअली में बताइए कि आखिर ये घर किनका है?
घर मेरा है, मेरे पति का है।
आपका है? तो आखिर वो क्यों आ रहे हैं आपके घर पे?
जी। ये घर मेरे बेटी के नाम पे है। वो अपने आप को ताकतवर समझ रहा है कि हम जहाँ चाहेंगे वहाँ ले लेंगे, किसी को भगा देंगे, किसी के बाप बेटी से अलग कर देंगे।
अच्छा,
ये हमारे साथ अन्याय हो रहा है।
अन्याय हो रहा है।
जी।
अच्छा माही, एक बात बताओ, एक कागज तो अपने हाथ में कैसा कागज है बताओ?
ये कागज़ ज़मीन का है।
हम्म, जमीन का है, तुम्हारा कागज है,
हाँ।
तुम्हारे नाम पे है।
हाँ।
ये जो कागजात देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये छोटा सा जो बच्ची है माही, इसके नाम पे जमीन है, समझ रहे हैं, इसके नाम पे जमीन है। और ये अब इनकी जो माँ है कुछ दिन पहले इनके नाम पे जमीन कर चुकी है, लेकिन अब ये जमीन भी बिक चुका है।
हाँ, ये जो मेरे सास ससुर को 5 बीघा जमीन था सब उन्होंने बेच दिया, घर भी बेच दिया, हम लोग को रोड पे ला के खड़ा कर दिया।
हम्म,
हमारे साथ अन्याय हो रहा है, न्याय की गुहार लगा रहे हैं हम।
हम्म, अच्छा, क्या मांग कर रहे हैं?
हमको घर चाहिए, हमको बेटी के जीवन के लिए जगह चाहिए।
हम्म। अच्छा, एक और बात है, आपके साथ मारपीट होता है?
जी, सुरेंद्र हमेशा मारपीट किया है। ये दुकान वालों से मारपीट रोड पे पहले भी करवाया था, पहले भी हम मीडिया में इस खबर को चलवाए हैं। हमको कोई सुविधा नहीं मिला, कोई समाधान नहीं मिला, कोई हमारा सपोर्ट नहीं किया अकेले समझ के। और ये हमारे घर को कब्जा करने के फेर में है। कल हमारे जी इस घर को भी कब्जा करने के फेर में है।
अच्छा, इस घर को भी कब्जा करने के चक्कर में।
कल, कल हमारे साथ घटना हुई, वो अपने बीवी बच्चा को ले आके हम लोगों को घर से निकाल दिया, ताला तोड़ के घर में घुस गया, बलबूते पर तुम्हारा नहीं है। थोड़ा सा प्रशासन का सहारा लेके हम अभी घर में हैं। कभी भी हमारा जान माल का और बेटी का खतरा बना हुआ है हमारे ऊपर, कभी भी उन लोगों को जान से हमको मार देगा।
अच्छा, आप दोनों माँ बेटी को ऐसा संकेत मिल रहा है आपको?
जी, माँ बेटी को। जी बिल्कुल मिल रहा है।
आप प्रशासन से न्याय नहीं लगा रही है,
न्याय लगाए हैं, बोल प्रशासन उतना मदद नहीं कर रहे हैं। थोड़ा सा उन लोगों को भनक अब पता नहीं क्या चीज़ का लग रहा है क्या नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन प्रशासन हमारा पूर्ण रूप से सपोर्ट नहीं कर रहा है कि इस महिला को पे हम लोग अत्याचार नहीं करने दें। यहीं बगल में थाना है हमारे, थोड़ी दूर पे मझौलिया थाना है। कोशिश करेंगे कि इंस्पेक्टर हमारा मदद करे।
मदद करे। अच्छा बेटा, एक बात बताओ, तुम्हारी माँ के साथ ऐसा मारपीट होता है?
हाँ होता है।
तुमको पता है?
हाँ मेरे आंखों के सामने हुआ है।
आपकी आंखों के सामने आपकी माँ को पीटा जाता है?
हाँ।
अच्छा, आपकी माँ बता रहे थे कि इनको भी कोई पुल पे पटक कर मार रहा था।
हाँ और मुझे गाड़ी से बाहर निकाल के फेंक दिया। बगल में ईंटा था, मेरे सर पे ईंटा लग जाता, लेकिन बच गया।
अच्छा, आपको गाड़ी से निकाल के बाहर फेंक दिया और फिर माँ को मारने लगा।
हाँ। हाँ।
क्या बोल के मारने लगा?
बोल रहा था कि तू ऐसी है, तू वैसी है।
अच्छा, तुमको भी?
हाँ मेरे को भी गाली दे रहा था।
इसको भी गाली दे रहा था।
आप देख सकते हैं जो अच्छा, माँ बेटी आप लोग भटक रही है, न्याय की गुहार लगा ली, लेकिन आपके पति कहाँ हैं, आपके पापा कहाँ हैं?
जी। पापा को वो लोग भगा दिया है, हमारे हस्बैंड को।
अच्छा, वो लोग ही भगा दिए हैं।
वो लोग भगा के जमीन रजिस्ट्री करके कल मेरे सास को लेके आया कि इसको बोलने का मौका नहीं मिलेगा।
हम्म।
ये सारा गेम सुरेंद्र शाह, सुरेंद्र का भाई, ये सब कुछ वही कर रहा है।
अच्छा।
सब मेरा घर उजाड़ने का श्रेय वही है, सब कुछ वही किया है।
अच्छा।
वो मेरा परिवार, मेरा सब कुछ खत्म किया है वही।
अच्छा, ऐसा कोई उन लोगों का विशेष लालच आप लोगों से नहीं ना?
लालच ये है कि करोड़ों की संपत्ति है, हम ले लेंगे, छीन लेंगे, हम अपने दिमाग से हड़प लेंगे।
अच्छा। अच्छा।
धन का लालच बहुत बड़ा लालच है, वही लालच है उसको, बस।
बस। आपके पति से बात हो रही है अभी?
नहीं, कोई बात नहीं हो रही है। उन्होंने पति से हमारे छः महीना से कांटेक्ट खत्म किया है, वो अपने अंडर में रखा है।
अच्छा, आपके पति आपके पास 6 महीना से नहीं है?
जी नहीं है, वो कांटेक्ट खत्म किया है।
अच्छा। अच्छा, वहीं।
जी, वही सुरेंद्र शाह। पति को ले जाके उससे बात नहीं करना है। कल हमारी सास आई बोल रही थी कि हम तुमसे बात करने का दिवाली पे कोशिश किए, लेकिन वो बोला कि नहीं, नहीं बात करना है।
अच्छा, मतलब कहीं ना कहीं आपके सास को भी मर्जी है कि अपने बहू से बात करे, लेकिन बात करने नहीं दिया जा रहा है।
हाँ, बात करने नहीं दिया जा रहा। घर लिखने के बाद भी आई है, दस घंटा हमारे साथ समय गुजारी हैं, हमारे साथ रूम में बैठी हैं, हमारी बेटी को लाड़ प्यार दुलार दी हैं।
हम्म, हम्म। ये सब सारी चीजें सोच के तो आप लोगों को रोना आता होगा।
बहुत, हम लोग बहुत दो दिन, तीन दिन, चार दिन हमारे यहाँ चूल्हा नहीं जलता है।
अच्छा, इतना दुख में आप लोग कट रहे हैं।
बिल्कुल इतना दुख में हम लोग कल से आज तक खाना नहीं बनाए हैं।
सच में बेटा?
हाँ।
हम लोग का घोंसला उजड़ रहा है।
आप देख सकते हैं बताइएगा कि जो लोग इन माँ बेटी पर अत्याचार कर रहे हैं, पति को दूर कर दिए, सास ससुर को दूर कर दिए हैं, मिलने तक नहीं दे रहे हैं, ऐसे ऐसे लोग कहां से आते हैं, हमें नहीं समझ में आ रहा है। मझवलिया थाना से मेरा विशेष निवेदन है कि इस मामले को संज्ञान में ले और जो उचित कार्रवाई कर होना चाहिए करे। न्यायालय से गुहार है कि आप, न्यायालय हमेशा से पक्ष में ही, अ, न्याय सुनाता है, कभी भी न्याय गलत न्यायालय नहीं सुनाता है, तो इन्हें भी न्याय मिलेगा, इन बेटी को भी न्याय मिलेगा, इन माँ को भी न्याय मिलेगा। और ये भी नहीं कह रही है कि मुझे जितना संपत्ति है उतना चाहिए, लेकिन जो है वो तो चाहिए।
मेरा जो हक बनता है मुझे भी चाहिए, मेरी बेटी के लिए भी चाहिए।
ऐसा नहीं ना है कि सारी संपत्ति का लालच आपको भी है,
नहीं, हमको कोई सारी संपत्ति का लालच नहीं है, जो हमारा है उतना ही चाहिए।
जो आपका राइट बन रहा है।
राइट बनता है तब ना हमने, हम न्याय में गए हैं। और केस के दौरान, टाइटल सूट के दौरान इन्होंने जमीन रजिस्ट्री कराया है। इस जमीन पे दो दो टाइटल सूट चल रहा है। उसके बाद ये कल हमसे मारपीट कर रहे हैं, घर में हमारे दुकान में घुस रहे हैं, हम लोग को रोड पर फेंक रहे हैं खींच के।
अच्छा।
ये कहाँ का न्याय है?
अच्छा, रात में भी मारपीट?
रात में नहीं, दिन में हुआ है, दिन में हुआ है
अच्छा, इसके पहले कभी रात में हुआ था ना?
जी। रात में तीन बार चार बार हुआ है। नीचे दुकानदार लोग हमको और मेरी बेटी को मारे हैं।
अच्छा, रात में दुकानदार लोग भी?
बहुत मा... जी, दुकानदार लोग भी मारे, हमारे घर में भी रहे और हमको मारे भी।
अच्छा, जब आपको मार रहे थे आप घर में कोई पुरुष, पुरुष नहीं था?
पुलिस को वो लोग
पुलिस नहीं, कोई जेंट्स आपके पति वगैरह भाई कोई नहीं है?
नहीं, हम लोग माँ बेटी रहते हैं, मेरे पापा हैं वो भी रहते हैं, तो उस समय पापा भी थे, उनको भी मार के हाथ काट दिया था लो, सोलह टाके लगे थे।
अच्छा, अब देख सकते हैं घर में कोई नहीं, पापा को अलग मार रहे थे और माँ बेटी को एक कमरे में मार रहे थे।
हाँ, उनको भी। बी, बीस आदमी अगर एक लेडीज को मारेगा, बीस जेंट्स, तो फिर क्या होगा?
तो भी रात को वो अकेला कहाँ जाएगी?
अकेले कहाँ जाएगी, क्या हालत होगा?
क्या बेटा उस रात तुम भी थी जिस
हाँ।
हाँ, ये
वक्त माँ को रात में मारा जा रहा था?
हाँ।
वीडियो बना रही थी, है मेरे पास अभी भी वीडियो। मोबाइल छीन लिया, इसके भी गाल में दो चार चाटा मारा लोग।
अच्छा, अब देख सकते हैं एक महिला कितना, मतलब क्या कहे, शब्द नहीं है इनके लिए, क्या कहे, इतना अत्याचार हो रहा है इनके घर में आकर। फिर ये जंगल राज कहें या नहीं कहें हमें नहीं पता, आप लोग बताइएगा। इन्हें जंगल राज नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे बताइए?
बिल्कुल बिल्कुल।
ये जंगल राज से कम है बेटा?
हाँ, नहीं।
जिस तरीके से जंगल में लोग अकेला पड़ने पे कुछ लोग मारते हैं, उस तरीके से आप लोग जंगल में हैं, समझिए कोई भी आके मार देता है, तो क्या इसे जंगल राज नहीं कह सकते हैं?
हाँ। हाँ। हाँ।
सोचिए, कहते हैं ना दवा niteshkumar कि जंगल राज तो है ही नहीं, वो दूर चला गया जंगल राज, लेकिन जंगल राज से भी अधिक जंगल राज इस समय है कि पहले लोग सड़क पे मारते थे पकड़ के, लेकिन अब घर में घुस के मारते हैं। सही कि नहीं है?
मेरे ही घर में घुस के हम ही लोग को मार रहे हैं, हम ही लोग को रोड पे निकाल रहे हैं, हम ही लोग के घर में ताला लग रहा है।
अच्छा
हाँ।
अच्छा बेटा, जो लोग वीडियो देख रहे हैं, प्रशासन देख रहा हो, बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं, उनके क्या न्याय गुहार लगाइएगा, क्या कहिए, क्या मांग कीजिएगा?
मैं तो बस यही मांग करूँगी कि हम लोगों का घर, हम लोगों का हिस्सा हमें मिल जाए और सब वो लोग रखे चाहे बेचे, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं।
बस एक बेटी का गुहार सुनिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जाए और इन्हें न्याय मिले। बाकी मेरा प्रयास इनके साथ कैसा रहा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद।